जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों 16-17 जुलाई की रात्रि में चंद्र ग्रहण होने वाला है, जो कि एक बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होकर चार बजकर इकतीस मिनट तक रहने वाला है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि चंद्र ग्रहण के दोष का आप निवारण कैसे कर सकते हैं, वो कौन से उपाय हैं जिनसे आप चंद्र ग्रहण से लगने वाले दोष को समाप्त कर सकते हैं। तो मेरा आपसे निवेदन है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन पहुँच सके आप तक सबसे पहले। दोस्तों, जब चंद्र ग्रहण का सूतक प्रारंभ होगा उस समय चंद्रमा धनु राशि में केतु और शनि के साथ विराजमान होगा। ग्रहण के समय में मिथुन राशि में सूर्य, शुक्र और राहु धनु राशि के सामने स्थित होकर चंद्र पर दृष्टि डालेंगे, जिससे अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरह का चंद्र ग्रहण दिखाई देगा और इस ग्रहण का पृथ्वी के वातावरण में कोई दुष्प्रभाव नहीं दिखाई देगा, ना ही कोई अप्रिय घटना होती दिखाई दे रही है। चंद्रमा जो होता है वो मन का कारक होता है, यानी मन का मालिक होता है। काल पुरुष चक्र के अनुसार बात करें तो सूर्य को आत्मा कारक, विवेक का घोतक, चंद्रमा को मन का माना जाता है और शुक्र को चित्त का घोतक माना जाता है। इस ग्रहण में ये तीनों ग्रह एक दूसरे से दृष्टि बनाए हुए हैं और तीनों ग्रह आपस में योग भी बना रहे हैं, जिससे इसका मुख्य रूप से इसका ये परिणाम देखने को जरूर मिलने वाला है। तो चलिए जानते हैं कि सभी बारह राशि वाले जातक इसके दोष से मुक्त होने के लिए कौन से उपाय कर सकते हैं। मेष राशि के जातक भावनात्मक रूप से थोड़े संजीदा रहेंगे, विशेषकर पारिवारिक वातावरण में अपेक्षाएँ थोड़ी कष्टकारी हो सकती हैं, तो अपनी माता की सेहत पर ध्यान देना है और हाई बीपी जैसी समस्या हो सकती है। लेकिन आपको ध्यान देने योग्य बात यह है कि भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा, मधुर वाणी का प्रयोग करना होगा और साथ ही किसी उदर विकार से बचने की चेष्टा करनी होगी। वृषभ राशि, एक तरफ आपके मन में बहुत सारी कल्पनाएँ होंगी, लेकिन वहीं दूसरी तरफ परिवार के किसी श्रेष्ठ व्यक्ति की कटु आलोचना आप कर सकते हैं जो कष्टकारी रहेगी। परिवार में किसी की कही बातों का बुरा ना माने। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा, बड़ा ही उत्साहित और आनंदमय दिन बीतेगा। छोटी मोटी बातों को नजरअंदाज जरूर करें, अनावश्यक खर्चों से बचें और लंबे समय तक खाली पेट ना रहें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातकों को लिए थोड़ी सी भावनात्मक संवेदनशीलता बढ़ती हुई नजर आएगी। किसी पुरानी और मार्मिक बात को याद करने पर, सोचने पर आप परेशान हो सकते हैं। आर्थिक और अन्य सभी दृष्टिकोण से दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में सुखद आपका समय व्यतीत होगा और आज के दिन किसी को धन या किसी को कर्ज आप देने की कोशिश ना करें। कर्क राशि, आपकी राशि से छठे भाव में चंद्र का ग्रहण होगा, इसलिए थोड़ा सा हानिकारक हो सकता है। विशेषकर मानसिक रूप से थोड़े से परेशान हो आप हो सकते हैं। भावनात्मक तौर पर आपको कष्ट पहुँच सकता है और कुछ चिंताएँ भी बढ़ सकती हैं, तो आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा, स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखना होगा और पुरानी बातों को याद ना करें, वाद विवाद से दूर रहें तो अच्छा रहेगा। सिंह राशि वालों के लिए अचानक से कुछ चिंताएँ मन को परेशान कर सकते हैं, कानूनी विवाद से चिंतित हो सकते हैं।
लेकिन आर्थिक दृष्टिकोण से काफ़ी लाभ के अवसर आपको मिल सकते हैं। आपकी जो आर्थिक समस्याएँ हैं वो भी सुलझती हुई दिखाई दे रही हैं। आप भगवान में आस्था बनाकर रखें, भगवान का स्मरण करें, खासकर हनुमान जी की आराधना करें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। कन्या राशि वाले जातकों के लिए ये जो चंद्र ग्रहण है वो काफ़ी लाभकारी होगा। मन में उत्साह रहेगा, आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा है, परिजनों का सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन भी सुखद रहेगा, पिता के स्वास्थ्य संबंधी चिंताएँ थोड़ा परेशान कर सकती हैं और माता पिता के स्वास्थ्य पर ज़रूर ध्यान दें। अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रण रखें और पैसों के लेन देन में सावधानी ज़रूर बरतें। तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। पारिवारिक और भावनात्मक संबंधों को लेकर आप थोड़े संजीदा रह सकते हैं। परिजनों का सहयोग मिलेगा, उत्साह में वृद्धि होगी। जो पुरानी समस्याएँ थीं वो सुलझती हुई नजर आएँगी और दाम्पत्य जीवन ठीक ठाक रहेगा। आपको अपने नज़दीकी संबंधों में कुछ बातों पर चर्चा नहीं करनी है तो आपके लिए ये गोचर अच्छा रहेगा। रूखा और आलोचनात्मक व्यवहार आप किसी भी संबंध में ना करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातकों जातकों के लिए यह आस्थाओं से परिपूर्ण होगा। आर्थिक अभाव थोड़ा महसूस हो सकता है। जीवन साथी से कुछ मतभेद भी हो सकते हैं, खासकर आर्थिक मामलों को लेकर। भाई और सहकर्मी से कुछ वैचारिक मतभेद हो सकते हैं और जीवन साथी के स्वास्थ्य के प्रति आपको ज़रूर थोड़ा सा सावधान रहना है। खुद के खान पान पर भी आपको ध्यान देना है। जीवन साथी के साथ मधुर वाणी का प्रयोग करें। किसी भी संयम समस्या पर संयम से काम लें और कानूनी विवादों में आप ना पड़ें। धनुराशि धनुराशि के लिए मन थोड़ा व्यग्र रह सकता है। नकारात्मक चिंताओं से ग्रसित हो सकते हैं। आपकी क्रोध में वृद्धि हो सकती है। नौकरी या कार्य पेशे में समस्याएँ बन सकती हैं। मानसिक तौर पर अत्यधिक दबाव आप अपने ऊपर ना बनाएँ, आपके लिए हानिकारक हो सकता है। और मन को ज़्यादा से ज़्यादा खुश रखें, रचनात्मक कार्य में लगाएँ। हनुमान जी की आराधना करना लाभकारी रहेगी। हाई बीपी की जाँच कराएँ। मकर राशि। मकर राशि वाले जातकों के लिए रोजगार और पेशे की दृष्टि से ये ग्रहण अच्छा होगा। भावनात्मक रूप से मन परेशान हो सकता है। पिता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। कुछ नकारात्मक विचार भी आपके मन में आ सकते हैं जो परेशान कर सकते हैं। खर्चों की अधिकता भी बढ़ सकती है। आ, अपने भावनात्मक रूप पर आपको नियंत्रण इस समय रखना होगा। ऐसा कार्य ना करें जिससे आपकी मर्यादा पर आंच आए। अधिक पैसा कमाने की व्याकुलता को नियंत्रण बनाकर रखें और संबंधों की गरिमा भी ध्यान रखें। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातकों के लिए कार्यक्षेत्र में बड़ा ही व्यस्त भरा दिन रहेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से लाभ के अच्छे अवसर मिल सकते हैं। आय में वृद्धि हो सकती है। मन संतान संबंधी दायित्वों और समुचित आर्थिक कार्यों की तरफ केंद्रित होगा। परिवार का स्नेह मिलेगा, सुख मिलेगा। बहुत दिनों से कोई समस्या चली आ रही थी तो वो हल होगी।
चिंताओं का आपको त्याग करना होगा, क्रोध पर नियंत्रण करना होगा और परिवार में सभी सदस्यों से खुलकर बात आपको करनी होगी। माँ दुर्गा की आप आराधना करेंगे तो इससे आपके मन को शांति मिलेगी। मीन राशि, आपका मन और आर्थिक रूप से आप अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने में समय गुजारेंगे। कार्य और पैसों को लेकर कुछ नकारात्मक आपके अंदर विचार आ सकते हैं। खर्चों से मन परेशान हो सकता है। पिता के स्वास्थ्य के प्रति मन परेशान हो सकता है। कार्यक्षेत्र में व्यस्तता बढ़ेगी। माँ का भावनात्मक सहयोग मिलेगा। आप अपने पिता या अपने जीवन साथी से किसी भी बात को लेकर बहस ना करें। अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रण रखें। खान पान से परहेज करें, वरना आपको कुछ परेशानी भी हो सकती है। और इस दिन हनुमान जी की आराधना करें, जो आपके लिए काफ़ी काफ़ी लाभदायक रहने वाली है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।